नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Thukrela Brain Excellence Lab की तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूं आज के सेशन में। तो ब्रेन एक्सेलेंस में एक सवाल पूछा गया और वो सवाल था कि Aura Scanning कैसे पॉसिबल है, आंख बंद करके बिना टच किए चीज़ों को कैसे पहचाना जाता है। आप जब अपनी सेंसेस का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, जो प्राइमरीली आपकी सेंस है, जिसमें टच सेंस है, स्मेल सेंस है, उनका इस्तेमाल आप नहीं कर रहे हो और फिर भी आपको चीज़ें कैसे पता चल जाती हैं। आपसे 10 फीट दूर खड़ी चीज़ के बारे में आप कैसे बता सकते हो, घड़ी में क्या टाइम है बिना देखे उस तरफ कैसे बता देते हो, सामने कौन खड़ा है, पीछे कौन खड़ा है कैसे बता देते हो, और ये चीज़ कैसे पॉसिबल है। तो इस सवाल का जवाब आज मैं आपको दूंगा। और क्या इन चीज़ों के लिए किसी एडिशनल टूल की ज़रूरत पड़ती है या नहीं पड़ती Mid Brain Activation प्रोसेस में, तो उसके बारे में भी आज को आज आपको पता चलेगा। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। जब हम बात करते हैं Mid Brain Activation के Aura Scanning पोजीशन की, तो जब आप इस लेवल पे पहुंच जाते हैं तो आपको एक बेसिक थ्योरेटिकल कंसेप्ट समझना होगा कि अर्थ पे या इस पूरे यूनिवर्स में कोई भी ऑब्जेक्ट है वो एटम से बना है और एटम्स का ऑटोमेटिकली एक साइकिल है जिसमें वो वाइब्रेट करते रहते हैं। एक फ्रिक्वेंसी, एक वाइब्रेशन रिलीज होती रहती है। जब आपके सामने कोई भी ऑब्जेक्ट है या आपके आसपास कोई भी ऑब्जेक्ट है, आप जो ये वीडियो देख रहे हो, जिस मोबाइल में, लैपटॉप में, टीवी में आप ये वीडियो देख रहे हो, वहाँ पर भी वो चीज़ें स्टिल नहीं है, still there is a vibration, बहुत माइक्रो लेवल पे वो वाइब्रेशन वहाँ पे हो रही होती है। Mid Brain Activation में हम अपने ब्रेन को इतना स्ट्रॉन्ग एफिशिएंट बनाते हैं कि वो एक ट्रांसमीटर और रिसीवर की तरह काम करता है। आपके आसपास हो रही हर छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी वाइब्रेशन को वो फील कर पाता है, पहचान पाता है। स्पेसिफिकली ट्रेनिंग के दौरान, और मैं मेंशन करना चाहूँगा, एक अच्छे गाइड, अच्छे ट्रेनर की गाइडेंस के अंडर में रह के जब आप ये ट्रेनिंग करते हैं और अपने आप को इस लेवल पे पहुंचाते हैं, तो आपको अपने अंदर वो बदलाव महसूस होता है कि आप इस यूनिवर्स की बहुत सारी चीज़ों के साथ जुड़ चुके हैं और उनके अंदर हो रहे बदलाव या उनके शेप, कलर, उनकी पोजीशन, ये सब कुछ आप फील कर पाते हैं और वही फील आपको आपकी मेंटल स्क्रीन पे दिखाई देती है। मेंटल स्क्रीन क्या होती है मैं अपनी प्रीवियस वीडियोस में आपको बता चुका हूँ। आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और पुराने वीडियोस को आप देख सकते हैं। नोटिफिकेशन बेल को हिट करेंगे तो नई वीडियो भी मिलती रहेंगी। आगे बढ़ते हैं। जब आप इस पोजीशन पे पहुंचेंगे तो आपके गाइड, आपके ट्रेनर आपको सिखाएंगे कि कैसे आप अपनी जो सेंस है, आपकी जो बॉडी का जो ओरा है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है, उससे आप अपने आसपास के जो भी ऑब्जेक्ट है उसको आप फील कर सकते हैं, उसको आप उनकी पोजीशन को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, कलर्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आपका Aura Scanning में क्या होता है, आपकी बॉडी की जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी है वो बहुत बड़ी हो जाती है और आप उसको बड़ा कर सकते हैं जितना आप चाहें, और उसके बाद उस आपके स्पेस में देखिए, जनरली हमारा पर्सनल स्पेस एक डेढ़ फीट के आसपास का होता है, लेकिन जब आपका पर्सनल स्पेस बड़ा हो जाता है तो उस पर्सनल स्पेस के अंदर जो भी ऑब्जेक्ट होगा, उसकी जो भी पोजीशन होगी, वो बिल्कुल आपको साफ-साफ दिखाई देगी। इस चीज़ को, aura scanning को करने के लिए Mid Brain Activation की ट्रेनिंग ही काफ़ी है। कोई क्रिस्टल या कोई स्पेसिफिक तरह का इंस्ट्रूमेंट या कोई मंत्र की ज़रूरत नहीं पड़ती है, कुछ चैंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बहुत से लोग कहते हैं कि हाँ, अब आपको मंत्रास का इस्तेमाल करना पड़ेगा, अब आपको कोई क्रिस्टल लेना पड़ेगा, आपको कोई ऑब्जेक्ट लेना पड़ेगा। देखो, बेवकूफ़ बनाने को सब बना सकते हैं, लेकिन सच बात यह है इनके लिए ज़रूरत नहीं पड़ती है। हमने काफ़ी लोगों का ऐसे कर चुके हैं जिसमें कभी कोई अलग से एडिशनल ऑब्जेक्ट नहीं देना पड़ा। हाँ, ट्रेनिंग को थोड़ा मॉडिफाई करना पड़ा, कमांड एक्सरसाइजेस चेंज करनी पड़ी, एफर्मेशन चेंज करनी पड़ी, बॉडी की फिजिकल एक्टिविटी में भी कुछ बदलाव हमें करना पड़ा, लेकिन इस तरह की चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये जो स्पेशली अगर मैं कहूँगा थर्ड आई चक्रा के लिए तो मंत्रा की ज़रूरत पड़ती है। देखिए, मंत्रों में भी होता क्या है, एक स्पेसिफिक टाइप की वाइब्रेशन होती है और उससे आपकी बॉडी इन्फ्लुएंस होती है, ठीक है। तो वहाँ के लिए तो मैं एग्री करता हूँ हंड्रेड परसेंट वो चीज़ होती है, लेकिन Mid Brain Activation के aura scanning प्रोसेस के लिए ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो दोस्तों, aura scanning प्रोसेस को और अच्छे से समझने के लिए कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है पूछने के लिए कमेंट करें। आ, अच्छी लगे वीडियो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, चैनल को हमारे साथ जुड़े रहें। हम Brain Excellence Lab आपका धन्यवाद करता है। Thank you so much.